Welcome back to my channel. Friends, आज हम सिंगल कलर में बहुत ही आसान सा, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनाने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। फोर के मल्टीपल ऐसे four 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 plus two. इस हिसाब से यहाँ पे मैंने फोर्टीन फंदे लिए हुए हैं। ये डिज़ाइन हमारा दो लाइनों का है, लेकिन चार लाइनों में बनके कंप्लीट होगा। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन की हमारी सीधी साइड है। दो फंदे एच के हमने इधर रखे हैं और दो फंदे हमने एच के इधर रखे हैं। डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो सीधी साइड, दो फंदे हमने एच के पहले सीधे बुन लेने हैं। फिर धागे को अपनी तरफ़ करना है, यानी इस धागे को ऐसे पकड़ेंगे और दो लेयर हमारी अपनी तरफ़ को आ जाएगी ऐसे। यहाँ से हमारे डिज़ाइन के फंदे शुरू होंगे। दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, लेकिन ध्यान ये रखना है कि इस वाला धागा हमारा नहीं खींच रहा है और ये वाला हमारा खींच रहा है, यानी जो धागा हमारा नहीं खींच रहा है इससे हमने दो फंदे उल्टे बुनने हैं। अब पीछे से इस धागे को हम ऐसे खींच लेंगे। अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, यानी इन्हीं चार फंदों को पूरी रो में हमने बनाना है। अब धागे को फिर से ऐसे पकड़ेंगे, अपनी तरफ़ को लाएँगे। दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। ये वाला धागा हमारा नहीं खींच रहा है, इसको पकड़ेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे और धागे को हम पीछे से ऐसे खींच लेंगे और दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। इस तरह चार फंदों में हमने डिज़ाइन बनाया है। और फिर से हम डिज़ाइन को रिपीट कर रहे हैं। धागे को ऐसे पकड़ेंगे और अपनी तरफ़ को लाएँगे ऐसे। अब यहाँ पे दो धागे दिखाई दे रहे हैं और दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, लेकिन ध्यान ये रखना है कि जो धागा हमारा नहीं खींच रहा है इसको ऐसे हम दो फंदे इस धागे से हम उल्टे बुन लेंगे और पीछे वाले धागे को ऐसे खींच लेंगे। लास्ट में दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं। इस तरह डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। बैक साइड की पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है, इसमें कुछ नहीं करना। पूरी रो को उल्टा बुनते हुए हमें कंप्लीट करना है। इसके साथ ही डिज़ाइन की हमारी सेकंड रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में डिज़ाइन की थर्ड रो। एच के फंदे तो हमने सीधे बुनने हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ पहले हमने यहाँ पे डिज़ाइन बनाया था दो फंदों में। अब इसको हम प्लेन बुनेंगे, इसके ऊपर हम डिज़ाइन नहीं बनाएंगे, प्लेन बुन लेंगे। अब जहाँ पे हमने प्लेन बुना था, अब यहाँ पे हम डिज़ाइन बनाएंगे, यानी धागे को ऐसे पकड़ेंगे और अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, लेकिन उस धागे से बुनेंगे जो धागा हमारा नहीं खींच रहा है। एक हमारा खींच रहा है और एक हमारा ये वाला धागा नहीं खींच रहा है। इस धागे को पकड़ेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। धागे को पीछे से ऐसे खींच लेंगे। अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। बस हमें ध्यान ये रखना है कि जो प्लेन है यहाँ पे हमने डिज़ाइन बनाना है और जहाँ पे पहले हमने डिज़ाइन बनाया था इन फंदों को हमने सीधा बुनना है। अब ये प्लेन फंदे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे हमने डिज़ाइन बनाना है। धागे को ऐसे पकड़ेंगे और अपनी तरफ लाएंगे, सिलाई में ऐसे डाल लेंगे। जो नहीं खींच रहा है इसको पकड़ेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। धागे को पीछे से पकड़ के ऐसे खींच लेंगे और दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। और लास्ट के एज के फंदे हैं, इनको हमने सीधा बुनना है। इस तरह डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फोर्थ रो बैक साइड में। बैक साइड की पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है, इसमें कुछ नहीं करना है। डिज़ाइन की फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए हम कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। इसके साथ ही डिज़ाइन भी बन के हमारा पूरा हो गया है। ये चार लाइनों का डिज़ाइन है फ्रेंड्स, बहुत सुंदर लगता है। छोटे बच्चों के स्वेटर में बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनने के बाद कुछ इस तरह से नज़र आएगा। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। न्यू बॉर्न बेबी के स्वेटर में डालेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.